सेक्स्टॉर्शन का मामला सामने आया है जहां एक बुज़ुर्ग का अश्लील वीडियो बना कर उससे ठगी की गई बुज़ुर्ग ने अबस मामले के शिकायत इंदौर क्राइम ब्रांच में दर्ज कराई है मध्यप्रदेश में सेक्स्टॉर्शन के मामले बढ़ते जा रही है पहले तो इसका शिकार ज्यादा तर युवा होते थी लेकिन अब बुज़ुर्गों को भी निशाना बनाया जा रहा है ताजा मामला इंदौर से सामने आया है जहां एक बुज़ुर्ग सेक्स्टॉर्शन का शिकार हुआ है साइबर ठगों ने बुज़ुर्ग को ब्लैक मेल कर 30,000 रुपे भी ठग लिये दरसल कुछ दिन पहले बुज़ुर्ग को एक युगती का वीडियो कॉल आया बुज़ुर्ग ने फोन उठा लिया उसके बाद बुज़ुर्ग के फोन पर एक अश्ली वीडियो आया फिर साइबर ठग बुज़ुर्ग को ब्लैक मेल करने लगी उसका वीडियो वाइरल करने की धमकी देकर 50,000 रुपे की डिमांड करने लगी बुज़ुर्ग डर गया और उसने ठगों के खाते में रुपे ट्रांसफर कर दिये उसके पास एक कॉल आया एक जो की वीडियो कॉल था उसके बाद वोसमें लड़की ने अपने कपड़े उतारे तो न्यू वीडियो कॉल था और उसके बाद एक वीडियो बन गया, वीडियो बनने के बाद फिर इस विक्टिम का ही वीडियो बना लिया और बनाने के बाद फिर उसको ब्लैक मेल किया जाने लगा, उस लड़की के द्वारा एक लड़के की आवाज में एक कॉल आया कि यह वीडियो हम सोचल मीडिया वाइरल कर देंगे अगर तुमने पैसे नहीं दिये दूसरा यूटूबर बनके भी कॉल आया कि मैं यूटूबर बोल रहा हूं आपका वीडियो मेरे पास आया है अगर आप चाहते हैं इसको वाइरल नहीं करो तो पैसा देंगे साइबर ठग लगतार बुजर्ग को ब्लैक मेल करते रहें रुपए ट्रांसफर करने के लिए उस पर दबाव बनाते रहें इतना ही नहीं साइबर ठगों ने डराने के लिए स्टीवी आई का फर्जी लेडर भी भी भीजा और रेव का केस दर्ज करने की बात करी इसके बात डीएसपी सीवी वनकर फोन आया और इनको वाटसब पर नोटिस भी बेजा गया है सीवी एका कि आपके लाब केस रेस्टर हो गया है लगी ने रेप का केस रेस्टर कराया और आपको पैसे गर आप बचना चाहते तो पैसे दे दिजी जिए पचास यार रुपर मांगे थे इसमें कि 30,000 रुपे ब्रद के दौरा देर भी दिये गए थे लेकर उसके बाद से काफी जादा परिशान रहा और घर परिवार में जब उन्हों देखा को उनकी हालत खराब हो रही है तब जब परिवार वालों ने पूरी बात पताई कि मुझे इस तरह ब्लैक क्राइम ब्रांच में शुकायत दर्च कराई फिलहाल इस मामले में केस दर्च कर जाच की जा रही है लेकिन सेक्स्टॉर्शन के बढ़ते मामले चिंता बढ़ा रहे है जानकारी के मताबिक जन्वरी से अब तक इंदौर में ही सेक्स्टॉर्शन के 18 केस दर्च हो चुके हैं वहीं पुलिस लोगों से सतर्क रहने और ऐ ऐसे मामलों में जल्द से जल्द शिकायत दर्च कराने की अपील कर रही है इंदौर से आशिश जादौन के साथ टीम न्यूस स्टेट